Beats by Dallas, make it hurt.
So good evening everyone, कैसे हैं यार सभी लोग। हमारी Basic Mathematics की जो प्लेलिस्ट है हम उसमें धीरे धीरे आगे बढ़ते जा रहे हैं, लेकिन हमने एक एक करके हमारे सारे कॉन्सेप्ट्स जो हैं वो एकदम क्रिस्टल क्लियर कर लिए हैं। ठीक है, सारी चीज़ें एकदम बेसिक लेवल से एडवांस लेवल तक आपको पढ़ाई जा रही है, ताकि जब हम एडवांस लेवल के क्वेश्चंस करें तभी आपको मैथमेटिक्स पॉइंट ऑफ व्यू से कभी कोई दिक्कत ना आ रही हो। उस हिसाब से ये जो प्लेलिस्ट है वो प्लान्ड है एंड सारी चीज़ें धीरे धीरे सिस्टमेटिकली कवर्ड हो रही है। कुछ कुछ बच्चे जो हैं कमेंट सेक्शन में थोड़े इम्पेशेंट हो रहे हैं, वो काफ़ी Physics पढ़ना चाहते हैं। I understand your feeling यार, हम चाहते हैं कि Physics जो है वो फटाफट हम स्टार्ट करें, एक्चुअल Physics जो है वो फटाफट स्टार्ट करें, लेकिन यार जब हम वो पढ़ रहे होंगे तो यकीन मानिए अगर आपने ये जो चैप्टर है ये अच्छे से नहीं पढ़ा है तो आपको वो वाला पार्ट पढ़ने में बहुत दिक्कत आने वाली है। इसलिए ये वाला पार्ट जो है बहुत अच्छे से समझना हमारा बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं, हमारे जो कॉन्सेप्ट्स हैं, हम जो चीज़ें समझने की कोशिश कर रहे हैं Basic Mathematics में, वो हो सकता है कुछ बच्चों को थोड़ी थोड़ी धीरे धीरे टाइम के साथ कॉम्प्लिकेटेड लग लग लगते जाए यार, लेकिन हमें हार नहीं माननी है यार। यही वही टाइम होता है जहाँ पे बच्चे आके एकदम से डर जाते हैं। Class 10th में जो बच्चा होता है वो काफ़ी खुश रहता है अपने जीवन से, साल भर खेलता कूदता रहता है, लेकिन एग्ज़ाम के टाइम पे पढ़ लेता है एंड फिर 95-90 मार्क्स ले आता है। लेकिन जब वो 11th में आता है तो स्टार्टिंग में ही उसे थोड़ी खतरनाक चीज़ें देखने को मिल जाती है। एक्चुअली में जब आप क्लास 12 में पहुंच जाएंगे एंड आप JEE का पेपर दे रहे होंगे तभी आपको ये सारी चीज़ें काफ़ी आसान लग रही होगी, लेकिन 10th से 11th की जो जंप होती है तो हाँ यार वो थोड़ी सी डिफ़िकल्ट होती है। तो इस वजह से काफ़ी बच्चे जो हैं उन्होंने अपने हथियार जो है वो डालना शुरू कर दिए होंगे। काफ़ी बच्चों को ये रियलाइज़ होना शुरू हो गया होगा कि उनकी बस की बात नहीं है यार। लेकिन यहाँ पे हार नहीं मानना है। हर किसी बच्चे को इस पॉइंट पे डिफ़िकल्टी आती है। अगर आपको डिफ़िकल्ट लग रहा है तो आपके दोस्त को भी डिफ़िकल्ट लग रहा होगा, तो डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। हम धीरे धीरे चीज़ों को आसान भाषा में समझते समझते सब समझ लेंगे एंड इसके बाद जब आप प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स कर रहे होंगे तब आपको इसकी और अंडरस्टैंडिंग आएगी। ठीक है, फिर हम पूरी Physics पढ़ेंगे तभी Basic Mathematics को बार बार तो यूज़ करेंगे ही, तो तभी वो आपका और स्ट्रांग होते जाएगा विथ टाइम। तो यार बिल्कुल टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। इस चैनल पे हो आप तो आपकी पढ़ाई पूरे अच्छे से होगी। ठीक है, बस वीडियो देखना है, दिमाग खोल के आना है, दिमाग बंद करके नहीं आना है। ओके, चीज़ें सोचना है कैसी हो रही है, कॉपी पेन निकाल के थोड़ा चीज़ें लिखना है, चीज़ें खुद से समझने की कोशिश करना है। खाना खाते खाते ये वीडियो नहीं देखना है। अगर वो कर रहे हो तो यार वो भी कर सकते हो, बट द पॉइंट इज आपकी अंडरस्टैंडिंग कितनी है। अगर खाना खाते खाते आप एकदम से सोच पा रहे हो कि मैं जो बता पा रहा हूँ, विजुअलाइज कर पा रहे हो, दिमाग में ग्राफ्स बना पा रहे हो, कॉपी पेन उठा के कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं है, जो भी कैलकुलेशंस मैं करने को बोल रहा हूँ वो आप दिमाग में ही सोच पा रहे हो, तो वेल एंड गुड। काफ़ी बच्चे होते हैं ऐसे, बहुत सारों को नहीं ज़रूरत पड़ती है, तो यार वैसे भी काम किया जा सकता है। लेकिन उसके बाद आपको क्या करना है, प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स उठानी है एंड उनको सिंसियरली कॉपी पे सॉल्व करना है, ठीक है। इस चैनल पे मैं आपको अब जो टेलीग्राम ग्रुप है हमारा, ठीक है, that is Padhle 11thies JEE and NEET, उस पर आपको रोज डी पी पीज भी आ रही है यार, एंड ये जो लेक्चर्स है एंड जो डी पी पीज है that is free of cost. इसलिए प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर दो एंड SCRIBE कर दो अगर हमारे एफर्ट्स तुम्हें पसंद आ रहे हैं। इनफैक्ट डीपीपी के तुम्हें सॉल्यूशंस भी दिए गए हैं, ठीक है, सारी चीज़ों का तुम्हारा ध्यान रखा गया है। एक जो पॉइंट थोड़ा सा रह जाता है that is regarding a test series, तो वो भी तुम्हारा कवर हम कर रहे हैं। तो यार तुम्हारी इस चैनल पे ऑल राउंड प्रिपरेशन हो रही है, ओके। एंड Padhle डॉट इन हमारा Instagram हैंडल है, वो तो तुमको पता ही है यार। Similarly we have a very beautiful website that is Padhle dot in again, and उस पर तुम्हें अगले चैप्टर से नोट्स अपलोड होते हुए मिल रहे होंगे। अ, दूसरे चैनल्स, अ, दूसरे सब्जेक्ट्स के जो नोट्स हैं वो ऑलरेडी अपलोड हो चुके हैं एंड फिजिक्स के नोट्स जो है वो काइनेमेटिक्स के बाद से वहाँ पे आ रहे होंगे, ओके। तो इसी के साथ let's start our topic of maxima and minima. ये होता क्या है, ये हम कैसे करते हैं, फिजिक्स में हमें इसको क्यों करना पड़ेगा, फिजिक्स के जो सिनेरियोज होते हैं उनको हम देख के समझ के मैक्सिमा मिनिमा का कब यूज करना होगा, ये सारी चीजें हम इस वीडियो में समझेंगे। मैक्सिमा मिनिमा जो है वो पूरा जो टॉपिक है एकदम खोल के आपके लिए प्रेजेंट होगा, आपको एक एक चीज समझ आ जाएगी, सारा नॉलेज आपके दिमाग में फीड हो जाएगा एंड उसके बाद आप क्वेश्चंस को चुटकियों में बना रहे होंगे, ठीक है। लेकिन मैक्सिमा मिनिमा पढ़ने से पहले बच्चों एक टॉपिक होता है जो हमारा पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, that is increasing function and decreasing function. तो यार तुम बोलोगे ये क्या होता है, अब मैं तुम्हें बोलूंगा तुम ही बताओ मुझे क्या होता है। अगर इंक्रीजिंग फंक्शन है एंड मैं तुम्हें बोलूंगा कि इंक्रीजिंग फंक्शन का तुम्हें ग्राफ प्लॉट करना है, तो तुम कुछ कुछ इस तरीके का ग्राफ बना दोगे, यानी कि x जैसे जैसे आगे बढ़ेगा वैसे वैसे y जो है वो ऊंचाइयों को छूते जाएगा। जिस तरीके से तुमको इस चैनल पे पढ़ाई करते करते ऊंचाइयों को छू लेना है, अपना जो फेवरेट कॉलेज है उसका जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन है उसको क्रैक कर लेना है, अपनी जो फेवरेट रैंक है जो तुम हमेशा से सोचते हो कि तुम लाना चाहते हो वो ले आना है, एंड Boards में जो परसेंटेज तुमने हमेशा से लाने के सोचे थे तो वो भी ला ले, लाना ही है। एंड इसी के साथ एक जो चीज़ होती है जो यार हमारे एजुकेशन सिस्टम में काफ़ी इग्नोर हो रही है, हम फिजिक्स जो है वो सिर्फ मार्क्स लाने के लिए क्यों पढ़ रहे हैं यार? इतना बेहतरीन सब्जेक्ट है फिजिक्स। मैं देख रहा था कुछ कुछ बच्चे कमेंट कर रहे थे, आ, नाम तो मुझे याद नहीं है, but there were some people who were commenting कि यार they wanted to be an astrophysicist, they want to be an astrophysicist obviously. तो यार काफ़ी इंटरेस्टिंग फील्ड्स होती है फिजिक्स में, तुम देखोगे हम आगे जाते जाते फिजिक्स पढ़ते पढ़ते तुम्हें मैं थोड़ी, आ, तुम्हारा जो इंटरेस्ट है वो डेवलप करने की कोशिश कर रहा हूँ यार। हमारे देश में साइंटिस्ट की भी बहुत ज़रूरत है, ठीक है, सभी लोग इंजीनियर्स बन जाएंगे तो इनोवेशन कैसे होगी? ओके, वैसे इंजीनियर्स इनोवेट करते हैं, साइंटिस्ट क्या करते हैं एंड इंजीनियर्स क्या करते हैं, ये किसी और वीडियो में, ठीक है, अभी ज़्यादा टाइम पास नहीं, काफ़ी फालतू की बातें होगी। अब आ जाते हैं हम वापस हमारे पॉइंट पे, which is what is increasing function. तो यार मैंने बोला इंक्रीजिंग फंक्शन एक ऐसा फंक्शन होगा जो यार ऊंचाइयों को छू रहा है, ठीक है, यानी कि अब इसको मैथमेटिकली समझने की हम कोशिश करते हैं। मैथमेटिकली हम इसको ऐसा बोल सकते हैं क्या कि अगर x बढ़ रहा है तो y भी बढ़ना चाहिए, और अगर x कम हो रहा है तो y भी कम होना चाहिए। अरे ऐसे कैसे भैया, आपने एकदम से कैसे लिख दिया? तो यार तुमको बता देता हूँ, मान लो कि ये पॉइंट है x equal to one and इसके करस्पॉन्डिंग हमको एक पॉइंट मिल रहा था y equal to one ले लो। सिमिलरली यहाँ पे एक पॉइंट आया हमारा x equal to two and इसके करस्पॉन्डिंग हमको एक पॉइंट मिल रहा है यहाँ पे, that is y equal to three. तो जब मैंने x को बढ़ाया, यानी कि x equal to one को x equal to to से रिप्लेस करा, तब मैंने देखा y equal to one y equal to three से रिप्लेस हो गया है, यानी कि x को बढ़ाने पे y मेरा क्या हुआ, बढ़ गया। तो ये हमें समझ आ गया। सिमिलरली मान लो हमने ले लिया x equal to to, अब मैं उसको कम कर रहा हूँ, मैं x equal to to से x equal to one पे आ रहा हूँ, तो यानी कि मैं y equal to three मिलेगा मुझे x equal to to के corresponding and x equal to one के करस्पॉन्डिंग y equal to one मिलेगा। तो जब मैं x equal to to से x equal to one पे आया, तब मेरा y जो था वो y equal to three से y equal to one पे आ गया, तो क्या मेरा y कम हो रहा है? ओके जी। अब इसी चीज़ को हम differentiation के फॉर्मेट में लिखने की कोशिश करते हैं। x बढ़ रहा है, यानी कि डेल्टा x जो है that is positive. अगर x बढ़ रहा है तो डेल्टा x is positive, तो अगर डेल्टा x positive है एंड फंक्शन इंक्रीजिंग है तो y भी बढ़ता है, x बढ़ता है तो y भी बढ़ता है। तो सिमिलरली मैं बोल सकता हूं क्या कि delta y should also be positive. Similarly अगर x कम हो रहा है यानी कि डेल्टा x is negative, तो क्या मैं बोल सकता हूं delta y should also be negative, यानी कि y को भी कम होना चाहिए। वो कम क्यों हो रहा है वो मैंने तुम्हें यहाँ पे इस एग्जाम्पल से अच्छे से समझा दिया है। तो यहाँ से मैं एक चीज़ निकालने की कोशिश करता हूँ यहां से मैं देख पा रहा हूं कि delta y upon delta x दोनों ही कंडीशन में पॉजिटिव आ रहा है। अगर डेल्टा y पॉजिटिव है एंड डेल्टा x पॉजिटिव है तो, तो ये पॉजिटिव है। अगर डेल्टा x नेगेटिव हो गया तो डेल्टा y भी नेगेटिव हो जाएगा, तो उनका रेशो जो है वो पॉजिटिव आ रहा होगा, माइनस माइनस कट जाएगा। ये आप सोच सकते हैं, इतना गणित आपको ऑलरेडी आता है। तो मुझे पता चल गया delta y upon delta x जो है वो हमेशा क्या है, positive. Delta x is some change in x. अब इसी के साथ क्या मैं बोल सकता हूं, dy upon dx भी पॉजिटिव होना चाहिए। dx क्या है, some small change in x। मैंने क्या बोला, डेल्टा x जो है that is some change in x, वो पॉजिटिव है, तो यार कुछ छोटा चेंज इन x भी तो पॉजिटिव होगा, कुछ नई बात है क्या इसमें। सिमिलरली अगर डेल्टा y पॉजिटिव है तो some small change in y that is dy भी पॉजिटिव होगा, इसलिए dy upon dx जो क्वांटिटी है ये भी हमेशा पॉजिटिव आ रही होगी, जिस तरीके से delta y upon delta x positive आ रही थी। ये पॉजिटिव क्यों आती है, क्योंकि हमें पता है जब dy पॉजिटिव था तब dy, dx पॉजिटिव होगा, सिमिलरली जब dx नेगेटिव होगा तब dy नेगेटिव होगा, तो इस वजह से इनका जो रेशो है वो हमेशा पॉजिटिव आ रहा होगा। तो हमने इंक्रीजिंग फंक्शन चेक करने की क्या कंडीशन निकाल ली, अगर हमें फंक्शन गिवन है y equal to f of x and हम इसका differentiation निकालते हैं that is d of f of x upon x, तो ये जो क्वांटिटी है dx, dy upon dx is nothing but d of f of x upon dx। ये मैं वीडियो में आज तक कई बार चिल्ला चिल्ला के बता चुका हूं, तो तुम्हें अब ये याद हो जाना चाहिए। तो ये जो क्वांटिटी है अगर पॉजिटिव है तो मैं बोल सकता हूं फंक्शन हमेशा इंक्रीजिंग हो रहा होगा। तो अब तुम्हें एकदम ही बेहतरीन तरीके से समझ आ गया है हम कब बोल सकते हैं फंक्शन इंक्रीजिंग है। फंक्शन इंक्रीजिंग है हम तब बोलेंगे जब dy upon dx और y डैश और d of f of x upon dx positive आ रहे होंगे। सिमिलरली अगर फंक्शन डिक्रीजिंग है तो मेरे बच्चे स्मार्ट हैं, वो समझ गए हैं। अब यही सब क्वांटिटी क्या आ रही होगी इस केस में, नेगेटिव। ठीक है भैया, हम सोच पा रहे हैं इंक्रीजिंग है तो पॉजिटिव होगा, तो डिक्रीजिंग इंक्रीजिंग का उल्टा है तो उसका कुछ उल्टा होना चाहिए, इतना हमें समझ आ रहा है। ठीक है, लेकिन ऐसा क्यों हो रहा है? जिस तरीके से आपने इंक्रीजिंग फंक्शन का बताया था उस तरीके से एक बार डिक्रीजिंग फंक्शन का भी बता दो ना यार। ठीक है यार, बता देता हूँ। ठीक है, ये सही है यार, तुम्हारा क्लास नहीं है ये, हमारा इंटरेक्शन नहीं हो रहा है, लेकिन हमारे दिल जो है वो कनेक्टेड है, इसलिए मुझे समझ आ रहा है तुम क्या सोच रहे हो एंड उसी हिसाब से मैं तुम्हें पढ़ा रहा हूँ। तरीका अच्छा लग रहा है तो वीडियो को तुम्हें क्या करना है, लाइक करना है। तो अब सिमिलरली डिक्रीजिंग फंक्शन क्या है वो समझ लेते हैं।
डिक्रीजिंग फंक्शन। ग्राफ हमारा कुछ ऐसा होगा, ठीक है। स्टॉक मार्केट में पैसे डालते हैं, ऐसा वाला ग्राफ आ जाता है तो हमारा क्या हो जाता है, लॉस हो जाता है। ओके, तो ये क्या होता है, डिक्रीजिंग फंक्शन होता है। यानी कि, यानी कि जैसे जैसे x बढ़ रहा है वैसे वैसे y कम हो रहा है, जैसे जैसे x बढ़ रहा है वैसे वैसे y कम हो रहा है। यानी कि when delta x is positive then delta y is negative. Similarly अगर मैं इस डायरेक्शन में जाऊंगा, जैसे जैसे x कम हो रहा है y बढ़ रहा है, जैसे जैसे x कम हो रहा है y बढ़ रहा है। That is if delta x is negative delta y is positive. यानी कि मैं बोल सकता हूं क्या कि delta y upon delta x, यहां पे मुझे दोनों ही केसेस में नेगेटिव मिल रहा होगा। यहां पे delta x and delta y क्या था, some considerable change in x and some considerable change in y. Similarly अगर मैं some small change ले लेता तो मुझे क्या मिलता, dy upon dx। यार फिर से वही कहानी होगी, अगर dx जो है वो पॉजिटिव है तो dy क्या होगा हमारा, नेगेटिव। अगर dx जो है वो नेगेटिव है तो dy क्या होगा हमारा, पॉजिटिव। अगर x कम हो रहा है तो y बढ़ रहा है, और अगर x बढ़ रहा है तो y कम हो रहा है। तो यार dy upon dx भी हमारा इसी तरीके से हमेशा क्या हो रहा होगा, नेगेटिव। इंक्रीजिंग फंक्शन में हमने देखा था अगर x बढ़ रहा था तो हमारा y बढ़ रहा था, अगर x कम हो रहा था तो y कम हो रहा था। लेकिन डिक्रीजिंग फंक्शन में चीजें उल्टी हो रही हैं। Y ने बोला अगर x बढ़ेगा तो मैं तो कम होऊंगा यार, और अगर x कम होगा तो y बोला मैं बढ़ जाऊंगा। Y जो है वो हमेशा x का उल्टा काम कर रहा है, इसलिए dx upon dy जो है that is change in y upon change in x, इसका जो रेशियो है वो नेगेटिव आ रहा है, और ये ही होता है हमारा डिक्रीजिंग फंक्शन यार। तो हमें समझ आ गया increasing function and decreasing function क्या होता है। इंक्रीजिंग फंक्शन में dy upon dx positive आएगा, डिक्रीजिंग फंक्शन में dy upon dx negative आएगा। ओके, तो हमने समझ लिया increasing function and decreasing function क्या होता है। तो अब मैक्सिमा क्या होता है एंड मिनिमा क्या होता है, क्या हम ये समझने के लिए तैयार हैं? तो जी हाँ, हम ये समझने के लिए तैयार हैं। ठीक है, मैक्सिमा और मिनिमा को अब हम मैथमेटिकली एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमें ये ग्राफ गिवन है, तो यार इंटुइटिवली तुम्हें पता है मैक्सिमा क्या होता है, मैक्स आ रहा है भैया, तो जहाँ पे y की वैल्यू मैक्स हो रही होगी वो होता है क्या मैक्सिमा? तो हाँ यार वही होता है मैक्सिमा। लेकिन मैक्स कैसे? उसके नेबरहुड के कंपैरेटिवली y की वैल्यू ज़्यादा होनी चाहिए। वो कैसे, वो समझा देता हूं तुमको, ठीक है। यहां पे x1 के करस्पॉन्डिंग हमको y1 मिल रहा है, तो इस ग्राफ में मैंने क्या बोल दिया, मेरा मैक्सिमा क्या है, is equals to y1, and y1 का जो नेबरहुड है यानी कि y1 के जस्ट आगे एंड y1 के जस्ट पीछे जो वैल्यूज आ रही होंगी वो y1 से कम होना चाहिए। तो सिमिलरली y1 के जस्ट आगे यानी कि यहाँ पे कुछ हमने देखा वैल्यू y1 से कम है यार। सिमिलरली y1 से जस्ट पीछे यानी कि यहाँ पे कुछ हमने देखा y1 से कुछ वैल्यू कम है यार, तो हमने बोल दिया दिस इज मैक्सिमा। इसी तरीके से मिनिमा देख लेते हैं क्या होता है। सिमिलरली अगर हमारा ये ग्राफ है तो ये जो पॉइंट है इसके करस्पॉन्डिंग हमको जो y1 मिल रहा होगा, यहाँ पे y1 is our minima, okay. और यहाँ पे हम मिनिमा को मैथमेटिकली कैसे डिफाइन कर सकते हैं, अगर हम x1 से थोड़ा आगे गए तो उसके करस्पॉन्डिंग हमको जो y की क्वांटिटी मिल रही थी that was greater than y1। Similarly अगर हम x से थोड़ा सा पीछे आए तो उसके करस्पॉन्डिंग हमको जो y की क्वांटिटी मिल रही थी that is also greater than y1। यानी कि y1 के नेबरहुड्स में जो फंक्शन की वैल्यू है, जो y की वैल्यू है, वो y1 से हमेशा ज़्यादा आ रही होगी, यानी कि y1 के नेबरहुड में y1 जो है वो मिनिमा हो जाएगा, ओके। तो थोड़ी तुमको अभी फील आई कि ग्राफ में किस तरीके से हम देख के बता सकते हैं। अब हम मैक्सिमा एंड मिनिमा को मैथमेटिकली समझने की कोशिश कर सकते हैं। तो इस तरीके से अगर कोई क्वांटिटी बढ़ के कम हो रही है तो जहाँ पे वो क्वांटिटी मैक्सिमम थी, यानी कि हमारा जो मैक्सिमा था, जिस पॉइंट पे हमें मैक्सिमा मिल रहा था उस पॉइंट पे हमने टेंजेंट ड्रॉ करी, तो उसकी स्लोप हमने देखा हमें क्या मिल रही है, that is equal to zero. Similarly हमने हमारे जो मिनिमा था वहाँ पे एक टेंजेंट ड्रॉ करी, तो वहाँ पे देखा हमें उसकी स्लोप क्या मिल रही है, दैट इज ऑल्सो ज़ीरो। यानी कि स्लोप क्या होता है, अब मैं तुम्हें पुरानी चीज़ें याद करवा रहा हूँ फिर से। Slope is nothing but d y upon d x. तो अगर स्लोप ज़ीरो है तो d y upon d x भी क्या आ रहा होगा, ओके। तो मुझे इतना समझ आ गया कि अगर d y upon d x zero है तो वहां पे मुझे मैक्सिमा और मिनिमा मिल सकते हैं। ठीक है, मैंने देखा मैक्सिमा एंड मिनिमा का ग्राफ किस तरीके से है। फिर मैक्सिमा जहां पे मुझे जिस पॉइंट पे मैक्सिमा मिल रहा था उस पॉइंट पे मैंने देखा स्लोप की क्या वैल्यू आ रही है, तो स्लोप की वैल्यू तो जीरो आ रही है। तो अगर स्लोप की वैल्यू जीरो आ रही है तो क्या dy upon D x भी जीरो होगा, क्योंकि dy upon D x ही तो स्लोप होता है। तो मैंने देखा कि मैक्सिमा एंड मिनिमा पे dy upon d x zero हो गया। ठीक है, तो अब मैं अगर तुम्हें बोल रहा हूं कि मुझे फाइंड आउट करना है मैक्सिमा एंड मिनिमा हमें कहां पे मिलेंगे, तो मैं ऐसे पॉइंट्स निकाल लूंगा जहां पे dy upon d x zero हो रहा होगा, तो उन्हीं पॉइंट्स पे मुझे मैक्सिमा एंड मिनिमा मिल रहा होगा। ओके, तो अब मेरा दूसरा क्वेश्चन है कि मुझे कैसे पता चलेगा वो जो पॉइंट है वहां पे मुझे मैक्सिमा मिल रहा है कि मिनिमा मिल रहा है। मैंने बोल दिया कि अगर मैं dy upon d x निकाल के जीरो पुट कर दूंगा तो इस इक्वेशन को सॉल्व करके मुझे जो पॉइंट्स मिलेंगे वो पॉइंट्स मैक्सिमा भी हो सकते हैं एंड मिनिमा भी हो सकते हैं। अब मैं अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा हूं, मुझे कैसे पता चलेगा कि वो पॉइंट मैक्सिमा है कि मिनिमा, क्योंकि स्लोप तो मैक्सिमा वाले केस में भी जीरो हो रही है और मिनिमा वाले केस में भी जीरो हो रही है। तो इसकी जो फील है वो मैं तुम्हें लास्ट में दूंगा, लेकिन मैथमेटिकली हमें ये कैसे समझना है वो मैं अब तुम्हें समझाऊंगा। ठीक है, तो अब हम एक एल्गोरिथम बना लेते हैं, हम एक एल्गोरिथम बना लेते हैं कि हम मैक्सिमा एंड मिनिमा कैसे फाइंड आउट करेंगे। एल्गोरिथम मतलब एक सेट ऑफ रूल्स बना लेते हैं, एक तरीका बना लेते हैं जिसको हम हर बार करेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि वहां पे मैक्सिमा है कि मिनिमा है एंड उसकी वैल्यू क्या है, वो किस पॉइंट पे आ रही है, हम सब कुछ फाइंड आउट कर पाएंगे। तो सबसे पहले हम एक फंक्शन ले लेते हैं y equal to f of x. Okay, अब मैंने क्या बोला, मैं क्या करूंगा dy upon dx equal to zero कर दूंगा। अब जब मैं ये इक्वेशन सॉल्व करूंगा तो उसके करस्पॉन्डिंग मुझे कुछ पॉइंट्स मिल रहे होंगे। ठीक है, मान लेता हूं मुझे कुछ पॉइंट्स मिले x1 and x2। Okay, अब मैं क्या करूंगा, अब मैं d2y upon dx square find out करूंगा। अगर x1 पे, अगर x1 पे ध्यान से सुनना, d2y upon dx square negative आ गया तो मैं क्या बोल दूंगा, मुझे क्या मिल गया, मैक्सिमा। अगर x2 पे d2y upon dx square जो है वो पॉजिटिव आ गया तो मैं क्या बोल दूंगा, मुझे मिला मिनिमा। ठीक है, तो फिर से समझ लेते हैं मैं क्या कर रहा हूं। मैंने एक लिया function y equal to f of x, फिर मैंने फाइंड आउट करा dy upon d x, फिर मैंने उसको इक्वल टू जीरो पुट करा ताकि मुझे मैक्सिमा एंड मिनिमा मिले। तो मेरे को इसके करस्पॉन्डिंग जो इक्वेशन मिली उसको जब मैंने सॉल्व करा तो मुझे एक पॉइंट मिला x1। अब ये पॉइंट जो x1 मुझे मिला है ये मैक्सिमा भी हो सकता है एंड ये पॉइंट जो है ये मिनिमा भी हो सकता है। तो मुझे कैसे पता चलेगा ये पॉइंट मैक्सिमा है कि मिनिमा? तो मैं फाइंड आउट करूंगा d two y upon d x square, यानी कि डबल डिफरेंशिएशन फाइंड आउट करूंगा।
Single differentiation find out करके मैंने उसको जीरो के इक्वेट पुट करा तो मुझे एक पॉइंट मिला एक्स वन, यानी कि मुझे पता चला इस पॉइंट पे जो ग्राफ है उसकी स्लोप जो है वो जीरो हो रही होगी, ठीक है। अब वो जीरो तो मैक्सिमा पे भी हो सकती है एंड मिनिमा पे भी हो सकती है, तो मैक्सिमा है कि मिनिमा मुझे ये कैसे पता चलेगा? उसके लिए मैं d two y upon d x square find out करूंगा। D two y upon d x square अगर पॉजिटिव है तो मुझे क्या मिलेगा? मिनिमा। अगर d two y upon d x square negative है तो मुझे क्या मिलेगा? मैक्सिमा। ऐसा क्यों हो रहा है इसकी फील मैं तुम्हें लास्ट में दूंगा। जो बच्चे बहुत क्यूरियस है पूरी वीडियो देखें, जिन बच्चों को आ, पूरा नहीं समझना है तो वो अगर इतना याद रख लेंगे उनका तो भी काम हो जाएगा। मैंने क्या बोला, अगर y equal to f of x एक फंक्शन है तो उसमें मैं क्या करूंगा, मुझे मैक्सिमा एंड मिनिमा निकालना है तो मैं dy upon d x find out करूंगा, ठीक है, उसको जीरो के इक्वेट कर दूंगा, उसके करस्पॉन्डिंग मुझे एक पॉइंट मिलेगा, वो पॉइंट मुझे बता देगा कि dy upon d x कहाँ पे जीरो हो रहा था। अब वो पॉइंट है वो मैक्सिमा भी हो सकता है एंड मिनिमा भी हो सकता है। वो मैक्सिमा है कि मिनिमा, वो फाइंड आउट करने के लिए मैं d two y upon d x square find out करूंगा। ओके, अब d two y upon d x square अगर एट एक्स वन पे पॉजिटिव है तो मैं बोल दूंगा मुझे मिनिमा मिल रहा है, एंड अगर नेगेटिव है तो मैं बोल दूंगा मुझे मैक्सिमा मिल रहा है, ठीक है। अब इसको समझने की कोशिश करते हैं, अब इसको एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करते हैं। अगर तुम्हें एक फंक्शन गिवन है y equal to f of x, that is y equal to x square plus three x plus one, कुछ भी ले लो, ठीक है। तो अब मुझे क्या फाइंड आउट करना है, मैक्सिमा और मिनिमा। ये मैं कैसे करूंगा, मैंने क्या बोला, सबसे पहले मैं निकालूंगा dy upon d x, वो क्या आ जाएगा टू एक्स प्लस थ्री, और मैं इसको इक्वेट कर दूंगा जीरो के, तो इसके करस्पॉन्डिंग मुझे जो x मिलेगा that is equal to three by two. मतलब कि मुझे पता चल गया कि at x equal to three by two वो जो ग्राफ है उसकी स्लोप क्या है, जीरो। ओके, अब x equal to three by two graph की स्लोप जीरो है तो x equal to three by two पे मुझे मिल सकता है मैक्सिमा भी मिल सकता है, मुझे मिनिमा भी मिल सकता है। ये चेक करने के लिए कि यहाँ पे मुझे मैक्सिमा मिल रहा होगा या मिनिमा मिल रहा होगा, मैं फाइंड आउट करूंगा d two y upon d x square. तो d two y upon d x square क्या आ गया, टू। ये क्वांटिटी क्या है, पॉजिटिव, यानी कि at x equal to three by two पे मुझे क्या मिल रहा होगा, मिनिमा। तो मुझे पता चल गया मुझे मिनिमा कहाँ मिलेगा, मुझे मिनिमा मिलेगा at x equal to three by two. अब x equal to three by two पे y की क्या वैल्यू होगी ये मैं निकाल सकता हूं इस इक्वेशन में पुट करके, और वो ही मेरी मिनिमम वैल्यू हो जाएगी। अब इसी का एक और एग्जांपल समझ लेते हैं, ठीक है, एक और एग्जांपल समझ लेते हैं। अगर हमें फंक्शन गिवन है y equal to two x cube minus fifteen x square plus thirty six x plus ten. अब मैं तुमसे पूछ रहा हूँ मुझे यहाँ पे फाइंड आउट करना है मैक्सिमा एंड मिनिमा। तो मैं सबसे पहले क्या करूँगा, d y upon d x find out करूंगा। D y upon d x find out करने के लिए मुझे क्या मिल जाएगा, इस इक्वेशन को मैं डिफ्रेंशिएट करूंगा तो six x square minus thirty x plus thirty six equal to zero, ये मिल गया। अब इसी को हम क्या लिख सकते हैं, x square minus five x plus six equal to zero, ठीक है। तो अब यहाँ पे ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई जिसको सॉल्व करते हमें आता है, इसको डायरेक्टली सॉल्व कर सकते हो तुम, ये बन रहा होगा x minus two and x minus three, okay, equal to zero. तो मुझे दो पॉइंट्स मिल गए x equal to two and three, जहाँ पे क्या हो रहा होगा d y upon d x जो है वो क्या आ रहा है हमारा ज़ीरो। अब टू मैक्सिमा है या मिनिमा, थ्री मैक्सिमा है या मिनिमा, ये फाइंड आउट करने के लिए हम क्या करेंगे, we will find out d two y upon d x square, वो क्या हो जाएगा, d y upon d x क्या है, x square minus five x, तो d two y upon d x square क्या हो जाएगा, two x minus five, okay, two x minus five मिल गया, ठीक है। अब मैं देखूंगा टू पे d two y upon d x square की क्या वैल्यू है, तो यहाँ पे मैं x equal to two put कर दूंगा। तो मैंने देखा d two y upon d x square at x equal to two पे क्या आ रहा है, माइनस वन, यानी कि नेगेटिव है। तो मैंने बोल दिया टू पे क्या है, d two y by d x square negative. Similarly मैं देखूंगा at x equal to three क्या है, तो at x equal to three आ जाएगा plus one, that is positive. तो d two y by d x square three पे क्या है, पॉजिटिव, यानी कि x इक्वल टू टू पे मुझे क्या मिल रहा होगा, नेगेटिव है तो मुझे मैक्सिमा मिल रहा होगा। Similarly x equal to three पे मुझे क्या मिल रहा होगा, पॉजिटिव है तो मुझे मिनिमा मिल रहा होगा, ओके। तो यार अब इतना हम यहाँ पे जो है कंक्लूड करते हैं, ठीक है। तो अब तक हमने दो क्वेश्चंस कर लिए एंड उन दो क्वेश्चंस में मैक्सिमा जो है वो कहाँ आ रहा होगा, मिनिमा जो है वो कहाँ आ रहा होगा, वो हमने निकालना समझ लिया। फिर से एक बार रिकैप कर लेते हैं यार, ये प्रोसीजर तुम्हें रट जानी चाहिए। सो, अगर हमें y equal to f of x given है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम इंक चेंज करेंगे, उसके बाद हम dy upon d x find out करेंगे, dy upon d x find out करेंगे, dy upon d x equal to zero put कर देंगे। फिर हम d two y upon d x d x square find out कर रहे होंगे उस पॉइंट पे। अगर उस पॉइंट पे d two y upon d x square positive आ रहा है तो हमें क्या मिल रहा होगा, मिनिमा। सिमिलरली अगर d two y upon d x square हमारा आ रहा है नेगेटिव तो हमें क्या मिल रहा होगा, मैक्सिमा। ये हमने याद कर लिया और इस तरीके से हम निकाल सकते हैं कि किसी भी पॉइंट पे हमें मैक्सिमा ही क्यों मिल रहा होगा, मिनिमा ही क्यों मिल रहा होगा, ठीक है। अब इसी चीज़ की थोड़ी फील ले लेते हैं वीडियो ख़त्म होते से पहले, ठीक है। मैंने तुम्हें क्या बोला है, dy upon d x जो है that is equal to zero. ये ज़ीरो क्यों होता है, क्योंकि मैक्सिमा वाले पॉइंट पे या फिर मिनिमा वाले पॉइंट पे स्लोप जो है वो ज़ीरो होती है। और ये ग्राफिकली मैंने तुम्हें बहुत अच्छे से समझा दिया। अब मैं तुम्हें ये समझाऊंगा कि d two y upon d x square अगर पॉजिटिव है तो हमें मिनिमा क्यों मिल रही है and d two y upon d x square negative है तो हमें मैक्सिमा क्यों मिल रही है, ठीक है। तो यार इस चीज़ को तुम एक बार में समझ जाना और अपना जो दिमाग है वो तुम अब खोल लो, ठीक है।
तो यहाँ पे क्या हो रहा है, हम एक ग्राफ बनाएंगे, हम एक ग्राफ बनाएंगे, वही ग्राफ बनाएंगे हमारा मैक्सिमा एंड मिनिमा का। ओके, ये मैक्सिमा का ग्राफ है, ये हमारा मिनिमा का ग्राफ है, ठीक है। यहाँ पे हमारा dy upon d x square जो है that is, uh, dy upon d x जो है that is zero. यहाँ पे हमारा dy upon d x जो है that is zero, that is हमारी स्लोप जीरो है, ठीक है। अब अगर मैक्सिमा है तो d two y upon d x square जो है ये क्वांटिटी नेगेटिव क्यों आ रही होगी, एंड सिमिलरली अगर मिनिमा है तो d two y upon d x square ये क्वांटिटी पॉजिटिव क्यों आ रही होगी। ओके, तो यहाँ पे ये पार्ट तुम ध्यान से समझने की कोशिश करो। यहाँ पे मैं क्या बोल सकता हूं, ग्राफ मैक्सिमा के पहले इंक्रीजिंग होगा, ग्राफ मैक्सिमा के पहले इंक्रीजिंग होगा, यानी कि dy upon d x maxima के पहले क्या आ रहा है, पॉजिटिव। सिमिलरली मैक्सिमा रीच करने के बाद ग्राफ डिक्रीजिंग होगा, यानी कि dy upon d x क्या आ रहा है हमारा, नेगेटिव। सिमिलरली मिनिमा के लिए बोल सकता हूं, मिनिमा रीच करने से पहले हमारा जो ग्राफ है वो क्या होगा, डिक्रीजिंग होगा, यानी कि dy upon d x क्या होगा हमारे यहाँ पे, नेगेटिव। एंड मिनिमा रीच करने के बाद ग्राफ हमारा इंक्रीजिंग होगा, that is dy upon d x हमारा क्या हो रहा होगा, पॉजिटिव। तो हम देख रहे हैं कि अगर हमारा जो ग्राफ है वो कुछ ना कुछ अगर मैक्सिमा का बन रहा है तो हमारे dy upon d x पहले क्या है, पॉजिटिव, फिर वो डिक्रीज होते होते जीरो बना, फिर वो डिक्रीज होते होते कुछ नेगेटिव क्वांटिटी बन गई। ओके, सिमिलरली अगर हमारा ग्राफ मिनिमा का है तो वो सबसे पहले था नेगेटिव, सबसे पहले था नेगेटिव, फिर कुछ इंक्रीज होते होते जीरो बना, फिर कुछ इंक्रीज होते होते पॉजिटिव क्वांटिटी बनी। यहां पे dy upon d x positive क्यों है वो तुम ग्राफ के शेप से देख सकते हो। फिर वो dy upon d x zero हो गया यहाँ पे, फिर जो dy upon d x था वो डिक्रीजिंग कर्व यहाँ पे आ गई, यानी कि dy upon d x negative हो गया। सिमिलरली जब मिनिमा था तो dy upon d x पहले नेगेटिव था, फिर जीरो हुआ, फिर पॉजिटिव हुआ। तो क्या मैं बोल सकता हूं dy upon dx is decreasing maxima के केस में, और मैं बोल सकता हूं dy upon dx is increasing minima के केस में। तो अगर dy upon dx जो है वो डिक्रीजिंग है, यानी कि dy upon dx का जो ग्राफ है वो डिक्रीजिंग है, तो डिक्रीजिंग फंक्शन का जो ग्राफ होता है उसका जो डिफरेंशिएशन होता है वो क्या आता है, नेगेटिव आता है। तो dy upon dx का डिफरेंशिएशन क्या होगा, नेगेटिव होगा, यानी कि d2y upon dx square हमें क्या मिल रहा होगा, negative. Similarly dy upon dx का जो ग्राफ है वो इंक्रीजिंग है, यानी कि, यानी कि उस ग्राफ का जो डिफरेंशिएशन है उस ग्राफ का जो differentiation है वो पॉजिटिव होगा, यानी कि dy upon d x का differentiation क्या होता है, d two y upon d x square, और ये क्या हो जाएगा, पॉजिटिव। तो अब तुम्हें समझ आ गया d two y square, d two y upon d x square negative and d y, d two y by d x square positive क्यों आते हैं in case of maxima and in case of minima. तो तुम्हें पूरी फील दे दी है हमने। एक सेट ऑफ रूल्स सबसे पहले देखे कि हम मैक्सिमा एंड मिनिमा कैसे फाइंड आउट करेंगे, एंड उसके बाद वो जो सेट ऑफ रूल्स हैं वो वैसे क्यों हैं वो हमने समझ लिया हमारा जो दिमाग है वो यूज़ करके। आई होप आपको ये वाला पार्ट समझ आया होगा यार। तो इसी के साथ हमारा जो डिफरेंशियल कैलकुलेशन कैलकुलस वाला पार्ट था वो ख़त्म होता है यार। ओके, एंड इसके बाद हमारा इंटीग्रल कैलकुलस वाला जो पार्ट है वो चालू हो रहा होगा। ओके, अभी मैक्सिमा एंड मिनिमा पे अगर तुम्हें कोई फंक्शन गिवन है y equal to x square वाला या y equal to x cube करके, तो उस केस में अगर तुम मैक्सिमा या फिर उस केस में तुम अगर मिनिमा निकाल पा रहे हो तो this is sufficient for now. अब इसको हम फिजिक्स में कैसे यूज कर रहे होंगे ये आगे आने वाले चैप्टर्स में हम समझेंगे, ठीक है। इसके मैथमेटिक्स से रिलेटेड जो क्वेश्चंस हमें आएंगे काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस बनते हैं, वो आप क्लास ट्वेल्थ में जो है देख रहे होंगे। यहाँ पे अगर आपको एक polynomial function that is y equal to x square format में या y equal to x cube format में, उसमें x की किस वैल्यूज पे हमें मैक्सिमा या x की किस वैल्यूज पे हमें मिनिमा मिल रहा होगा, वो अगर आप इस वीडियो को देख के समझ पाए हैं तो यार वेरी गुड, आपका फिजिक्स में जो है अब आपको मैथमेटिक्स पॉइंट ऑफ व्यू से प्रॉब्लम नहीं आ रही होगी। एंड उनका जो रीजन है जो हम क्लास ट्वेल्थ में समझते हैं वो मैंने आपको अभी से समझाने की कोशिश करी है। ये हम क्यों समझ पाए? क्योंकि हमने अभी तक हमारा जो Basic Mathematics वो धीरे धीरे एक एक चीज बिना कुछ स्किप करे समझने की कोशिश करी थी, इसलिए हम आज ये रीजन समझ पाए हैं। तो यार this was all about the video यार। आई होप तुम्हें समझ आया होगा इस वीडियो में मैंने तुम्हें जो भी चीज़ें बताई है। तो इसी के साथ यार bye bye, have a good day and take care.